Hello kids, Kahani Didi channel पर आप सबका बहुत बहुत स्वागत है। मैं यानी कि आपकी KAHANI DIDI आज आपके लिए लेकर आई हूँ तेनालीराम की एक बड़ी ही मीठी कहानी। मीठी इसलिए क्योंकि कहानी का नाम है तेनालीराम और रसगुल्ले की जड़। और रसगुल्ला तो मीठा होता है ना, तो हुई ना कहानी मीठी। तो शुरू करते हैं कहानी। एक बार की बात है, एक बार राजा कृष्णदेवराय के राज्य में दूर देश ईरान से एक व्यापारी आता है। महाराज उस व्यापारी का स्वागत मेहमान की तरह शानदार तरीके से करते हैं। वह मेहमान के लिए तरह-तरह के पकवान और स्वादिष्ट भोजन बनवाने का आदेश देते हैं। साथ ही कई अन्य सुविधाओं का भी आयोजन करते हैं। एक दिन महाराज के रसोइये ने शेख व्यापारी मेहमान के लिए रसगुल्ले बनाए, गोल गोल रसेदार। जब शेख व्यापारी ने रसगुल्ले खाए तो उसे बहुत स्वादिष्ट लगे। उसने महल में मौजूद लोगों से रसगुल्लों के बारे में पूछा। उसने पूछा, रसगुल्लों की जड़ कहाँ है? अब रसगुल्लों की कोई जड़ तो होती नहीं है, रसगुल्ले कोई प्लांट तो है नहीं। इसलिए ये सुनकर रसोईया समेत महल के सारे लोग सोच में पड़ जाते हैं और शेख व्यापारी की मांग के बारे में महाराज को जानकारी दी जाती है। फिर क्या था, महाराज ने बिना देर किए अपने सबसे चतुर मंत्री तेनालीराम को बुलावा भेजा और उनके आ जाने पर उन्हें सारी बात विस्तार से बताई। महाराज की बात सुनते ही तेनालीराम मुस्कुराने लगे। उन्होंने तुरंत रसगुल्ले की जड़ ढूंढने की चुनौती स्वीकार कर ली। वो महाराज से एक कटोरा और छुरी की मांग करते हैं और साथ ही एक दिन का समय भी मांगते हैं। फिर अगले दिन महाराज की भरी सभा में तेनालीराम कटोरे में रसगुल्ले की जड़ लेकर आ जाते हैं। कटोरा मलमल के कपड़े से ढका हुआ होता है। तेनालीराम उस कटोरे के साथ शेख व्यापारी के पास जाते हैं और उन्हें कपड़ा हटाने को कहते हैं। जैसे ही शेख व्यापारी कटोरे का कपड़ा हटाता है तो वहां बैठा हर कोई हैरान हो जाता है। उस कटोरे में तो गन्ने के कई टुकड़े होते हैं। महाराज के साथ हर कोई हैरान होकर तेनालीराम से पूछता है कि यह क्या है? और बुद्धिमान चतुर तेनालीराम अपनी बात रखते हुए सभी को समझाते हैं। कोई भी मिठाई चीनी से बनती है और चीनी को गन्ने के रस से बनाया जाता है, इसलिए रसगुल्ले की जड़ कहाँ हुई? गन्ना। तेनालीराम की बात सुनकर सभी हंस पड़े और खुश होकर तेनालीराम की बात से सहमत हो गए।
तो इस कहानी से बच्चों हमने ये सीखा कि किसी भी सवाल या सिचुएशन में चिंतित नहीं होना चाहिए, बल्कि पूरे पेशेंस के साथ, धैर्य के साथ हमें उस विषय के जड़ तक जाना चाहिए, उसके रूट्स तक जाना चाहिए और फिर उसका जवाब ढूंढना चाहिए। हमें उसका जवाब ज़रूर मिलेगा। तो बच्चों, कैसी लगी आपको आज की कहानी? अगर आपको ये कहानी पसंद आई हो तो इसे लाइक, शेयर और मेरे चैनल KAHANI DIDI को सब्सक्राइब ज़रूर करें। मैं ऐसे ही मज़ेदार कहानियाँ आपके लिए लेकर आती रहूँगी। अभी के लिए बस इतना ही। मिलती हूँ अगली बार एक नई कहानी के साथ। तब तक के लिए बाय बाय बच्चों।